हेलो एवरीवन, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने Channel mom n daughter में। तो आज हम बनाने जा रहे हैं ढाबा स्टाइल lauki ke kofte. गारंटी के साथ कह सकती हूँ कि अगर आपने इस तरीके से lauki ke kofte बनाए तो हमेशा आप ऐसे ही बनाना पसंद करेंगे और फैमिली वाले तो उंगलियाँ चाटते ही रह जाएंगे और हमेशा इसी की डिमांड करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ढाबा स्टाइल lauki ke kofte. तो इसके लिए मैंने ली है एक लौकी, वज़न में ये एक किलो है, तो इसका थोड़ा पार्ट मैं हटा के अलग कर दूँगी और इतने भाग के हम kofte बनाएंगे। तो सबसे पहले लौकी को अच्छे से वॉश करके इसका छिलका निकाल लेंगे हम और इसे हम किस लेंगे। तो ये देखिए छिलका निकाल लिया है मैंने और अब इसे हमें ग्रेट करना है। तो ये बड़े वाले पोर्शन से मैं इसे ग्रेट कर लूँगी। तो ये देखिए सारी ही लौकी मैंने ग्रेट कर ली है और इसका बीज वाला पार्ट मैंने हटा दिया है, उसे हमें बिल्कुल भी यूज़ नहीं करना है। और अब मैं डाल रही हूँ इसमें एक कप बेसन। तो अभी मैंने आधा कप डाला है, इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ मैंने लौकी का पानी निकाला नहीं है, बेसन को हम उसी से ही मिक्स करेंगे, अलग से पानी की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं होगी। तो हम लौकी के ही जो पानी होता है लौकी में, उसी से ही बेसन को मिक्स करेंगे। तो यहाँ मैं अब डाल रही हूँ, यहाँ मैंने एक टेबल स्पून सौंफ डाली है, वन फोर्थ टी स्पून हींग डाल दिया है, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, नमक स्वाद के अनुसार, हाफ टी स्पून गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे। तो यहाँ मसाले मैंने सभी डाल दिए हैं और अब इन सभी मसालों को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है इसमें। तो ये देखिए मिक्स करने के बाद नींबू से थोड़ा सा बड़ा साइज़ की हम ऐसे गोले बना लेंगे। और यहाँ मैंने कढ़ाई में ऑयल रख दिया था गर्म होने के लिए, तो ऑयल गर्म हो गया है और अब हम यहाँ पर इसके kofte तल लेंगे। फ्लेम हमें अभी हाई रखनी है। उसके बाद जब कोफ्तों पे हल्की सी कोटिंग आ जाएगी कलर की, तब हम इसे मीडियम कर लेंगे ताकि kofte अंदर से भी अच्छे से फ्राई हो जाएं। तो एक बार में जितने आते हैं कढ़ाई में उतने हम फ्राई कर लेंगे पहले। इन कोफ्तों को आप ऐसे ही पकौड़े के रूप में खाएंगे ना तो तब भी बहुत ही टेस्टी लगते हैं ये। तो ये देखिए एक तरफ से कलर आ चुका है इनमें, तो अलटते पलटते हुए हमें इन्हें गोल्डन कलर आने तक अच्छे से फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है।
तो सभी तरफ से इसे हमें पलटते हुए, गोल्डन कलर लाते हुए पलट लेना है और उसके बाद हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये फर्स्ट बैच के हमारे kofte बिल्कुल रेडी हो गए हैं फ्राई होकर। देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। इन्हें आप ऐसे ही स्नैक के रूप। तो अब कढ़ाई से एक्स्ट्रा ऑयल हटा दिया है मैंने और केवल चार टेबल स्पून ऑयल लिया है और इसमें मैंने एक टीस्पून डाला है जीरा, वन फोर्थ टी स्पून हींग डाल देंगे, एक टेबल स्पून अदरक जिसे मैंने किस करके डाल दिया है। तो अदरक को अच्छे से पका लेंगे। तो यहाँ अदरक अच्छे से पक गई है और इस स्टेज पर हम थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे। इस स्टेज पर हरा धनिया डालने से ग्रेवी का जो टेस्ट है वो बहुत ही बढ़िया आता है, ज़रूर से ट्राई कीजिएगा ऐसे। तो हरा धनिया डाल दिया है मैंने और यहाँ पर मैंने तीन टमाटर की प्यूरी डाली है जो कि लगभग एक कप के करीब है। तो यहाँ पर टमाटर डाल देने के बाद इसे मीडियम फ्लेम पर हमें पकाना है। अब हम डाल देंगे दो हरी मिर्च कटी हुई। फ्लेम यहाँ हमें मीडियम ही रखनी है। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद के अनुसार नमक, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, दो टीस्पून धनिया पाउडर डालेंगे और एक टीस्पून सादी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। और ये मैंने पाउडर लिया है जिसमें कि चार लौंग, चार काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची है और एक इंच दालचीनी का टुकड़ा है जिसे मैंने मिक्सी में ग्राइंड करके पाउडर बना लिया है। गरम मसालों को इस तरह पाउडर बना के डालने से सब्ज़ी का फ्लेवर जो होता है वो बहुत ही बढ़िया आता है। और अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून गरम मसाले का पाउडर और अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद अब हम यहाँ पर डालेंगे हाफ टी स्पून चाट मसाला पाउडर और हाफ टी स्पून जीरा पाउडर डाल देंगे। तो इन्हें भी हमें अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है।
यहाँ हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर सभी मसालों को पकाना है। जैसे जैसे मसाले पकेंगे उसका फ्लेवर और ही बढ़ता जाएगा। तो अब हम डाल रहे हैं यहाँ पर वन फोर्थ कप मैंने तिल ली थी, सफ़ेद तिल, उसे पहले ड्राई रोस्ट किया और फिर उसे पीस लिया और इसे अब हम डाल देंगे ग्रेवी में। इसे डालने से बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। जो ढाबे वाले होते हैं वो ग्रेवी में तिल का पाउडर ज़रूर से डालते हैं, बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है इसका। तो ये देखिए सभी मसाले पक चुके हैं अच्छे से। अब इस स्टेज पर हम डाल देंगे एक कप दही। दही डालें तब आप गैस की फ्लेम को एकदम लो कर दें और इसे कंटिन्यू चलाते जाएं, नहीं तो दही फट जाएगा। तो इसे हमें कंटिन्यू चलाते जाना है। और ये देखिए हमारी ग्रेवी कितनी बढ़िया लग रही है। तो अभी इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाना है हमें। तो यहाँ पे बबल आने लग गए हैं और अब इस स्टेज पर मैं डालूँगी एक टेबल स्पून कसूरी मेथी, जिसे मैंने हाथों से क्रश करके डाला है। तो इसे भी हम अच्छे से पका लेंगे। कसूरी मेथी डालने से सब्ज़ी का टेस्ट जो है वो बहुत ही बढ़िया आता है। तो इन सभी चीज़ों को हमें लो टू मीडियम फ्लेम पर पकाना है। और यहाँ पर देखिए हमारी ग्रेवी कितनी बढ़िया बनके तैयार हो गई है। ऑयल रिलीज़ कर दिया है हमारी ग्रेवी ने और इसका टेक्सचर कितना बढ़िया लग रहा है। देखिए सारा ऑयल जो है वो ऊपर आ चुका है। तो अब इस स्टेज पर यहाँ पर हम गर्म पानी ऐड कर देंगे इसमें। जितनी आपको थिकनेस रखनी है ग्रेवी की उस हिसाब से आप इसमें गर्म पानी ऐड करें। गर्म पानी ऐड करने से सब्ज़ी का जो फ्लेवर है वो बहुत ही अच्छा होता है। ठंडा पानी कभी भी ऐड नहीं करना चाहिए। और अब यहाँ बॉईल आ गया है तो अब हमने जो kofte बना के रखे थे लौकी के वो ऐड कर देंगे। तो ये देखिए सभी kofte मैंने ग्रेवी में डाल दिए हैं। हल्के हाथों से इसे हमें ग्रेवी में मिक्स कर लेना है और अब हमें इसे पकाना है। और उसके पहले हम इसमें डाल देंगे ढेर सारा हरा धनिया, जो कि इसके टेस्ट को और भी बढ़ाएगा। तो पाँच मिनट तक इसे हमें अच्छे से पका लेना है ताकि जो ग्रेवी है वो kofte एब्जॉर्ब कर लें अच्छे से। और यहाँ देखिए हमारी ग्रेवी का कलर कितना बढ़िया है और ये हमारी kofte ki sabji जो है वो बनकर रेडी हो गई है। तो ये देखिए हमारी सब्ज़ी का कलर कितना बढ़िया लग रहा है। तो ये देखिए इसमें बॉईल आ चुका है। इसका टेक्सचर देखते ही मुंह में पानी आ जाएगा और इसकी खुशबू इतनी शानदार है, आप यकीन करिए पूरा किचन जो है महक रहा है मसालों की खुशबू से। तो चलिए अब हम इसे सर्व करते हैं।
देखने से ही आ रहा है ना आपके भी मुंह में पानी, कितनी टेम्पटिंग लग रही है, है ना। इसका कलर और इसका टेक्सचर बहुत ही बढ़िया लग रहा है। तो इस lauki ke kofte ki sabji को आप पूरी के साथ, पराठे के साथ या फिर अगर आप चावल के साथ खाना चाहें तो इसमें थोड़ा सा पानी और ऐड करके अच्छे से बॉईल कर लें, तो इसे आप चावल के साथ भी खा सकते हैं। तो इसे मैंने गार्निश किया है फ्रेश क्रीम के साथ में। तो आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी प्लीज़ Comment करके बताइए, और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो आप इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और Share करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपके फीडबैक का इंतज़ार रहेगा। Thank you for watching.